Hello students, welcome back to our channel. Students, आज के लेक्चर में हम एक्सरसाइज 13.4 स्टार्ट करने वाले हैं। एक्सरसाइज 13.4 में हमारे वॉल्यूम्स स्टार्ट हो जाते हैं। अभी तक जो भी हम क्वेश्चंस कर रहे थे वो हम एरिया से रिलेटेड कर रहे थे। अब हम वॉल्यूम वाले क्वेश्चंस करेंगे। सो वॉल्यूम के लिए दो फॉर्मूलाज आपको इस एक्सरसाइज में जरूरत पड़ेगी। एक तो क्यूब का वॉल्यूम, एक क्यूबॉइड का वॉल्यूम। क्यूब में आपको पता है सारी साइड्स बराबर होती हैं, तो क्यूब का जो वॉल्यूम है वो एज क्यूब होगा या साइड क्यूब होगा। और अगर क्यूबॉइड की बात करती हूँ तो उसमें सारी साइड्स बराबर नहीं होती हैं। अगर आपको वॉल्यूम निकालना है that is L into B into H, length into breadth into height. ये दो ही फॉर्मूलाज हैं जो आपको इस एक्सरसाइज में जरूरत पड़ेंगे। तो एक एक करके क्वेश्चंस देखते हैं कि कैसे ये फॉर्मूलाज हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। सो एक्सरसाइज 13.5 उसका फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। A matchbox measures 4 centimeter into 2.5 centimeter into 1.5 centimeter. What will be the volume of packet containing 12 such boxes? अब यहाँ पे वॉल्यूम वर्ड यूज कर लिया कि वॉल्यूम कितना होगा 12 ऐसे बॉक्सेस का। सो वॉल्यूम बॉक्सेस का निकालना है तो या तो वो बॉक्स क्यूब होगा या क्यूबॉइड होगा। अब क्यूब या क्यूबॉइड कहाँ से पता लगेगा? ये डायमेंशन से। डायमेंशन अलग अलग दे रखी है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट दे रखी है, इट मीन्स क्यूबॉइड है। तो मैच बॉक्स की आप एक की वॉल्यूम निकाल लोगे, जितने आंसर आएगा उसको इंटू 12 कर दोगे तो 12 मैच बॉक्सेस आ जाएँगे। सो, आपने सबसे पहले डायमेंशंस लिखनी है length, breadth and height. Volume of cuboid क्या होता है? L into B into H, so 4 into 2.5 into 1.5। आपके पास 15 सेंटीमीटर क्यूब। अब क्यूब का ध्यान देना है, अब हम वॉल्यूम कर रहे हैं, वॉल्यूम हमेशा क्यूब में होगा। जैसे एरिया निकालते हैं हम हमेशा स्क्वायर में, सो वॉल्यूम हमेशा क्यूब में। सो एक बॉक्स का अगर वॉल्यूम इतना है, सो 12 बॉक्सेस का कितना होगा? 15 इंटू 12 यानी कि 180 सेंटीमीटर क्यूब आपके पास 12 बॉक्सेस का वॉल्यूम आएगा। सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। अ क्यूबॉइडल वाटर टैंक। अब यहीं पे बता दिया कि क्यूबॉइडल शेप है, लेंथ इतनी है, विड्थ इतनी है, डीप डेप्थ मतलब height. How many litres of water can it hold, कितना पानी वो होल्ड कर सकता है, इट मीन्स आपको वॉल्यूम पूछा है। और ये ध्यान रखना है यहाँ पे सब कुछ मीटर्स में है और आपको लीटर में पूछा हुआ है, तो लीटर में कैसे कन्वर्ट करना है वो मैं अभी आपको बताऊँगी। पहले हम वॉल्यूम निकाल लेते हैं वाटर का। देखिए अगर क्यूबॉइड है तो क्यूबॉइड का वॉल्यूम होता है L into B into H, so length breadth height आपको दे रखी है, तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे 135 मीटर क्यूब आपके पास आ गया। ठीक है, कभी भी मीटर क्यूब से लीटर में कन्वर्ट करना है, हमेशा याद रखना है, मीटर क्यूब से अगर आप लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो इंटू थाउज़ेंड करना है, और अगर आप सेंटीमीटर क्यूब से लीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं तो डिवाइड बाय थाउज़ेंड करना है। ये दो चीज याद रखनी है। सो अभी मीटर क्यूब से लीटर में करना है तो इसी को इंटू थाउज़ेंड करेंगे तो इतना लीटर्स आपके पास आंसर आ गया, क्योंकि क्वेश्चन में आपको इन लीटर्स पूछा है। तो कन्वर्जन आई होप आपको समझ में आ गई हो। मीटर क्यूब से लीटर में करना है तो इंटू थाउज़ेंड, सेंटीमीटर क्यूब से लीटर में करना है तो divide by thousand. Question number three देखिए, आपको बोला है क्यूबॉइडल वेसल, फिर से क्यूबॉइड दे दिया, लेंथ दी हुई है, विड्थ दी हुई है, हाउ हाई मतलब हाइट नहीं दी हुई, कितना हाई इस क्यूबॉइडल वेसल को हम होल्ड करें ताकि लिक्विड की कैपेसिटी हो जाए 380 क्यूबिक मीटर्स। क्यूबिक मीटर्स का मतलब होता है मीटर क्यूब, तो यानी कि इतना होल्ड वो कर सकता है, यानी कि ये क्या है, वॉल्यूम है आपके पास। सो ये जो क्यूबॉइडल वेसल है उसकी वॉल्यूम दे रखी है 380 मीटर क्यूब और आपको हाइट निकालनी है। तो आपको जिस चीज की वॉल्यूम दे रखी है, पहले आप वॉल्यूम लिखेंगे 380 मीटर क्यूब, लेंथ दिया हुआ है, ब्रेड्थ दिया हुआ है, हाइट निकालना है। सो वॉल्यूम क्यूबॉइड का फॉर्मूला लगा लेते हैं, L B H, L into B into H, एक ही बात हुई, तो टेन इंटू एट, हाइट हमें नहीं पता, इधर 380 मीटर क्यूब है, एच इधर ही रहने देंगे, 380 इधर आ, टेन इंटू एट इधर आके डिवाइड हो जाएगा, जीरो से zero cancel, thirty eight divide by eight, height आ गई आपके पास 4.75 मीटर। सिंपल है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। Question number four says find the cost of digging a cuboidal pit. आपको एक क्यूबॉइडल पिट मतलब एक गड्ढा खोदना है क्यूबॉइड की शेप में, उसकी कॉस्ट निकालनी है। अगर वो गड्ढे की लेंथ इतनी है, ब्रेड्थ इतनी है और डेप्थ इतनी है, और कॉस्ट कैसे है, thirty rupees per metre cube. So पहले तो हमें क्यूबॉइडल पिट जो है इसका वॉल्यूम निकालना पड़ेगा, फिर उसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, कॉस्ट से। सो लेंथ ब्रेड्थ हाइट दी हुई है, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइडल पिट हमारे पास फॉर्मूला होता है L B H, so length into breadth into height हमारे पास 144 मीटर क्यूब वॉल्यूम आ गया क्यूबॉइडल पिट का। तो कॉस्ट 1 मीटर क्यूब की उन्होंने कि, कितनी दे रखी है, रुपीज थर्टी, सो 144 मीटर क्यूब की क्या हो जाएगी, थर्टी इंटू वन फोर्टी फोर, यानी कि 4320 रुपीज आपके पास कॉस्ट आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। The capacity of a cuboidal tank, capacity का मतलब volume, volume of a cuboidal tank कितना है, 50,000 लीटर्स, मतलब इतने लीटर्स, अब ध्यान रखना यूनिट लीटर्स है। Find the breadth of the tank, breadth आपको निकालनी है, अगर length and depth, depth means height, वो आपको दे रखी है 2.5 एंड 10 मीटर। फिर से ब्रेड्थ निकालनी है, जैसे एक क्वेश्चन में था हाउ हाई हाइट निकालनी थी, यहाँ पे ब्रेड्थ निकालनी है और कैपेसिटी यानी कि वॉल्यूम आपको लीटर्स में दे रखा है। तो आपको पहले ध्यान देना कि ये लीटर्स को आपको मीटर में, मीटर क्यूब में शिफ्ट करना है, क्योंकि वॉल्यूम क्यूब में होता है और ये यूनिट मीटर्स है, तो ये मीटर क्यूब में बनाना है, फिर आप उसकी ब्रेड्थ निकाल सकते हो।
सो, सबसे पहले कैपेसिटी ऑफ क्यूबॉइडल टैंक आपके पास 50,000 लीटर था, ब्रेड्थ आपको निकालनी है, लेंथ एंड हाइट आपको दे रखी है। तो वॉल्यूम ऑफ टैंक बेसिकली जो कैपेसिटी है वो 50,000 लीटर था, अगर उसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है तो उल्टा जाना है तो डिवाइड बाय थाउजेंड करना पड़ेगा। ठीक है, मैंने आपको बताया था मीटर क्यूब से अगर लीटर में जाना है तो इन टू थाउजेंड। अब यहाँ से वापस उल्टा जाएँगे तो सॉरी थाउजेंड, यहाँ से वापस उल्टा जाएँगे तो डिवाइड बाय थाउजेंड करेंगे, तो इसी को डिवाइड बाय थाउजेंड किया तो फिफ्टी, अब यूनिट क्या होगी मीटर क्यूब, अब मीटर क्यूब में कन्वर्ट हो गया तो वॉल्यूम का फॉर्मूला लगा देते हैं एल बी एच। ये लेंथ आपको दी, दे रखी है, ब्रेड्थ आपको पता नहीं है, हाइट आपको दे रखी है इज इक्वल टू फिफ्टी, ये twenty five, two point five into ten इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, ये इधर कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास ब्रेड्थ जो है टू मीटर्स आ गई। तो यूनिट का आपने ध्यान रखना है, बाकी सिर्फ फॉर्मूला सेम था, एल बी एच ही लगाना था, बस यहाँ पे लीटर्स को सबसे पहले मीटर क्यूब में आप कन्वर्ट करोगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेके क्वेश्चन नंबर नाइन तक आपके क्वेश्चंस जो हैं वो थोड़े इंपॉर्टेंट हैं, तो इसको एक एक करके ध्यान से देखते हैं। Question number six is a village having population of four thousand. एक विलेज है जिनकी पॉपुलेशन फोर थाउजेंड है और हर एक जन को वहाँ पे one fifty litres of water एक दिन का चाहिए। It has a tank measuring twenty meter into fifteen meter into six meter. For how many days will the water of this tank last? मतलब गाँव में एक टैंक है, ये उस टैंक की डायमेंशंस है, तो यहाँ से हम निकाल लेंगे कि उस टैंक में कितना पानी आ रहा होगा, वॉल्यूम ऑफ वाटर निकाल लेंगे। अब फोर थाउजेंड लोग हैं, हर एक जन को वन फिफ्टी लीटर्स पर डे चाहिए, तो फोर थाउजेंड को अगर वन फिफ्टी से मल्टीप्लाई करके देखें तो हमें पता लग जाएगा कितना हमें पानी चाहिए और है कितना हमारे पास जितना इस टैंक के, अ, अंदर आ सकता है। तो हमें नंबर ऑफ डेज बताने कि कितने दिन तक वो पानी लास्ट करेगा। सो देखिए, टोटल पॉपुलेशन अगर फोर थाउजेंड है, volume of water per head per day एक दिन का हर एक जन को कितना चाहिए वन फिफ्टी लीटर, तो volume of water required for four thousand people कितना हो जाएगा फोर थाउजेंड इंटू वन फिफ्टी, यानी कि सिक्स लाख लीटर्स हमें पानी चाहिए। अब है कितना, टैंक देख लेते हैं, डायमेंशंस ऑफ टैंक क्या है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट दे रखी है, सो वॉल्यूम निकाल लेते हैं टैंक का एल बी एच करके, तीनों को मल्टीप्लाई करके आपके पास एटीन हंड्रेड मीटर क्यूब आ गया। अब यहाँ पे पानी जो है वो हमने लीटर्स में किया है, तो यहाँ पे भी लीटर्स में कर लेते हैं, सो मीटर क्यूब को लीटर में करने के लिए इंटू थाउजेंड यानी कि एटीन लाख लीटर्स आ गया। अब पानी हमारे पास इतना है, हमें चाहिए कितना, एक दिन का इतना पानी चाहिए, तो कितने दिन वो लास्ट करेगा, तो let number of days the water will last, N लगा लेते हैं, so N into volume of water required, ठीक है, कितने, वन डे का वॉल्यूम ऑफ वाटर जितना चाहिए इज इक्वल टू जितना टोटल वॉल्यूम है टैंक में, सो एन इंटू एक दिन में इतना पानी चाहिए और टोटल हमारे पास पानी इतना है, तो ये उधर जाके डिवाइड हो गया, कैंसिल करेंगे, सो सिक्स थ्री जा एन कितने आ गए, थ्री डेज आ गए, मतलब वो तीन दिन ही पानी लास्ट करेगा इतनी पॉपुलेशन में। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं।
Seven says a godown measuring एक गोडाउन है जिसकी मेजरमेंट ये है। Find the maximum number of wooden crates each measuring this that can be stored in the godown. अब देखिए गोडाउन है, वहाँ पे वुडन की क्रेट्स क्रेट्स लगानी है। अब कितनी वुडन की क्रेट्स आ सकती हैं अगर एक वुडन क्रेट इतना जगह लेता है, ठीक है? सो पहले तो पूरे गोडाउन का वॉल्यूम देख लेते हैं कि पूरे गोडाउन में कैपेसिटी चेक करनी है ना, तो कैपेसिटी कितनी है पूरे गोडाउन की, वॉल्यूम चेक कर लेंगे। फिर एक वुडन क्रेट कितनी जगह ले रहा है, कितनी कैपेसिटी ले रहा है, तो उसका वॉल्यूम चेक कर लेंगे। फिर नंबर ऑफ वुडन क्रेट्स निकालेंगे। देखिए सबसे पहले तो डायमेंशंस ऑफ गोडाउन देखते हैं। लेंथ ब्रेड्थ हाइट दे रखी है गोडाउन की, वॉल्यूम निकाल लेते हैं गोडाउन का, एल बी एच क्योंकि क्यूबॉइड है, तीनों को मल्टीप्लाई किया 15,000 यूनिट क्या आएगी, मीटर्स में है तो मीटर क्यूब क्योंकि वॉल्यूम है, इतना गोडाउन में आ सकता है। अब एक वुडन क्रेट कितनी वॉल्यूम ले रही है, length breadth height, so volume of one wooden crate क्या होगा, एल बी एच, तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे 0.9375 मीटर क्यूब इतना लेगा। अब लेट कर लेते हैं कि नंबर ऑफ वुडन क्रेट्स मान लेते हैं एन आएगी, तो एन इंटू जितना एक वुडन क्रेट एरिया लेगी, दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या हो जाएगा, पूरे वॉल्यूम ऑफ गोडाउन के बराबर होना चाहिए क्योंकि उतनी ही डालनी है हमने, मैक्सिमम डालनी है ना तो उतनी आएगी। तो एन इंटू एक वुडन क्रेट का वॉल्यूम इतना है, टोटल गोडाउन का वॉल्यूम हमने ये निकाला, इसको इससे डिवाइड कर देंगे, सो एन हमारे पास कैंसिल करके 16,000 वुडन क्रेट्स यानी आ सकती हैं अगर इतना गोडाउन का वॉल्यूम है तो, ठीक है। सिर्फ आपने वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाना है और आपने देखना है कि किसको किससे मल्टीप्लाई करना है, ज्यादातर नंबर ऑफ चीजें वाली आपको क्वेश्चंस आएँगे। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, a solid cube of side 12 is cut into 8 cubes of equal volume. एक सॉलिड क्यूब है जिसकी साइड 12, अब क्यूब है तो सारी साइड्स बराबर होती हैं, ठीक है। इस क्यूब को 8 क्यूब्स में काट दिया, what will be the side of the new cube. अब वो जो 8 छोटे छोटे इक्वल वॉल्यूम के क्यूब्स काटे हैं वो नए क्यूब की साइड क्या होगी, ऑल्सो दोनों क्यूब्स के Surface area की रेशो भी बतानी है। अब देखो साइड जो थी क्यूब की पहले कितनी थी, इसको हम ओरिजिनल क्यूब कह सकते हैं। ओरिजिनल क्यूब की साइड आपके पास 12 सेंटीमीटर थी। अब वॉल्यूम ऑफ क्यूब अगर मैं निकालूं, फॉर्मूला होता है साइड का क्यूब, यानी कि 12 का क्यूब 1728 सेंटीमीटर क्यूब, इतना ओरिजिनल क्यूब का वॉल्यूम था। अब नए क्यूब का volume, volume of each new cube, कितने क्यूब थे, 8 क्यूब्स थे, तो उसका वॉल्यूम क्या, इसी को ही 8 में डिवाइड कर दिया तो नए क्यूब का वॉल्यूम क्या होगा, इसी को ही 1/8 कर दो of the volume of the cube. So 1728 को 1/8 कर दिया तो नए क्यूब का वॉल्यूम कितना आ गया, 216 सेंटीमीटर क्यूब। अब पूछा है कि जो ये नया क्यूब बना, देखिए मान लो एक बड़ा सा बॉक्स है, उसको कट करके आपने छोटे छोटे 8 ऐसे बॉक्सेस बना दिए, ठीक है।
अब इसी बॉक्स को कट करके एट बनाए ना, इसीलिए हमने नए क्यूब, ये जो छोटे छोटे नए क्यूब हैं, इनका वॉल्यूम क्या होगा? बड़े वाले वॉल्यूम का वन बाय एट हो जाएगा। तो इसको एट, वन बाय एट से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपके पास टू हंड्रेड सिक्सटीन आ गया। मतलब ये हर एक क्यूब का वॉल्यूम कितना है? टू हंड्रेड सिक्सटीन अब हर एक क्यूब की साइड पूछी है, ये जो नया क्यूब है, इसकी साइड क्या होगी? तो वॉल्यूम जब आ गया है तो वॉल्यूम ऑफ़ क्यूब तो साइड क्यूब होता ही है आपके पास 216 है। क्यूब उधर जाके क्यूब रूट बन गया। अब 216 किसका क्यूब रूट होता है? किसको तीन बार मल्टीप्लाई करें कि 216 आ जाए? दैट इज़ सिक्स तो नए क्यूब की साइड कितनी हो गई? सिक्स यानी कि जो बड़ा वाला क्यूब था, जैसे उसकी तीनों मतलब तीनों नहीं सॉरी चारों साइड उसकी कितनी थी? हर एक साइड ट्वेल्व थी। ऐसे ही जो छोटा वाला क्यूब है, उसकी कितनी है? सिक्स है ऐसे हर एक साइड, ठीक है? अब नए क्यूब की साइड भी निकाल दी। अब पूछा दोनों क्यूब्स का Surface area निकालो। तो surface area original cube, surface area का फॉर्मूला तो हमने पहले ही सीखा था, सिक्स ए स्क्वायर होता है। ओरिजिनल क्यूब की साइड कितनी थी? ट्वेल्व, तो ट्वेल्व का square into six, eight sixty four centimetre square आएगा यहाँ पे Surface area. ऐसे ही न्यू क्यूब का फॉर्मूला तो वही होगा, सिक्स ए स्क्वायर। साइड कितनी है नए की? सिक्स, तो six square into six, two hundred sixteen centimetre square. दोनों की बोला है रेशो निकालने को, तो जितना ओरिजिनल क्यूब है अपॉन नए वाले क्यूब का। ओरिजिनल क्यूब का कितना है? 864 Surface area, नए वाले क्यूब का 216 Surface area, दोनों को डिवाइड करेंगे, कैंसिल करेंगे तो फोर रेशो वन आपके पास आंसर आ जाएगा। Last question, question number nine देखते हैं। Question number nine says a river three metre deep, forty metre wide. अब डेप्थ मतलब हाइट दे रखी है, विड्थ दे रखी है, लेंथ नहीं बोला अभी तक। So flowing at the rate of two kilometre per hour. अब जब रिवर है ना वो फ्लो कर रहा है, इस रेट पे फ्लो कर रहा है, तो this is your length basically, ठीक है। जब भी at the rate of this बोलेंगे दैट इज योर लेंथ, इस रेट पे फ्लो कर रहा है। How much water will fall into the sea in one minute. अब एक मिनट में जो रिवर में से जितना भी पानी जाएगा वो आके समुंदर में एक मिनट में कितना पानी चला जाएगा, तो जितना रिवर का वॉल्यूम होगा उतना ही जाएगा। बट बात यह है यहाँ पे पर आवर दे रखे है और आपको पूछा पर मिनट है, तो वो देखते हैं कैसे करेंगे। आपके पास हाइट इतनी है, ब्रेड्थ जो है वो दे रखी है, लेंथ क्या है टू किलोमीटर पर आवर। अब देखिए यहाँ मीटर है यहाँ मीटर है, तो किलोमीटर को पहले मीटर में करेंगे तो इंटू थाउजेंड। अब आवर्स है, हमें तो मिनट चाहिए तो आवर को मिनट में करते तो डिवाइड बाय सिक्सटी, तो यूनिट क्या बन जाएगी, किलोमीटर को मीटर में किया, आवर को मिनट में किया, सो मीटर पर मिनट आपकी यूनिट हो गई, ठीक है। अब volume of water in the sea in one minute, अब basically L B H formula ही लगेगा यहाँ पे। सो लेंथ आपके पास ये है टोटल, लिख दी यहाँ पे, ब्रेड्थ आपके पास फोर्टी है, हाइट आपके पास थ्री है, मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ से जीरो से zero cancel, three to jar two thousand, so thousand into four, four thousand metre cube. ऐसा पानी है जो एक मिनट में जो रिवर से निकल के समुंदर में गिर जाएगा। ठीक है? सो इस तरीके से निकालना है। सिर्फ़ आपने ये ध्यान रखना है कि लेंथ आपकी ये है जो कि एट द रेट ऑफ़ बोला हुआ है। पानी ऐसे जा रहा है तो ये आपकी लेंथ है। सो किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना याद रखना आवर्स को मिनट में कन्वर्ट करना याद रखना। बाकी सब सही है बिकॉज़ यहाँ पे आपको मिनट में पूछा है, इसलिए आपको मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर यहाँ पे आर में पूछा होता तो आप आर में कन्वर्ट कर लेते। ठीक है? सो, इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज भी खत्म होती है। सो, 13.5 से आपका वॉल्यूम का सेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। सो, वॉल्यूम के फॉर्मूलाज भी साथ साथ में लर्न करना स्टार्ट कर दीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.